Hello Everyone, Welcome to Study IQ So, इस वीडियो लेक्चर में हम discuss करेंगे Promenance of Local Winds Around Mediterranean Sea जो Mediterranean Sea वाला region है उसके around इतनी सारी जो local winds है वो क्यों है जो factors responsible है उसी पर हम चर्चा करेंगे This video is presented by me, my name is Saurabh Pandey इस लेक्चर का PPT आप मेरे Facebook पेस से डाउनलोड कर सकते हैं My Idea is Saurabh Pandey 009 अगर आप किसी भी State PSC exams की preparation कर रहे हैं तो आप हमारे Pen Drive courses का benefit उठा सकते हैं अगर आप Bandh Pradish, Maharashtra, Uttar Pradish, Kujrat, Punjab, Uttarakhand, Chattisgad, Andhra Pradish, Jharakhand, Karnatka, Bihar और Himachal Pradish इन में से किसी भी State के PSC की preparation कर रहे हैं तो आप हमारे Pen Drive courses का benefit उठा सकते हैं आप studyaq.com website visit कर सकते हैं और इन courses के बारे में जानकारी हासिल कर सकते हैं तो चलिए topic स्टार्ट करते हैं तो पहले ये जानने का प्रयास करते हैं कि Mediterranean Sea कहां पे located है तो ये जो sea आपको दिख रहा है ये जो है Mediterranean Sea है ये है Africa फिर ये अगर हम northernmost countries की बात करें एरिया है ये है Europe जो countries है जैसे ये Spain है Italy है तो यहां भी अलग-अलग European countries है और इधर अगर इस region में अगर हम देखें तो में ली Turkey है Cyprus है ये countries इधर located है तो ये चीज़ हमें ध्यान रखना है कि Mediterranean Sea कहां पे located है हम समझने का क्या प्रयास कर रहा है कि इस region में जो इतनी सारी जो local winds blow करती है अलग-अलग local winds blow करती है जैसे mistral, bhora, circo अलग-अलग जो है ये जो local winds है वो blow करती है तो क्या-क्या factors responsible है इन winds के लिए तो जिसे अगर हम southern portion की बात करें जैसे ये जो southern portion है ये in general जो है Mediterranean Sea है तो कुछ जो winds के नाम है उसे आप no down भी कर सकते है तो पहला point हमें जो समझना है कि जो ये अफरिका है जैसे ये अफरिका है जो Mediterranean Sea के southern portion में located है तो कोई भी local wind अगर इस portion से उपर की तरफ move करेगी क्योंकि ये अफरिका है और यहाँ ये desert area है यहाँ से अगर कोई भी जो wind है वो यहाँ से उपर की तरफ blow करेगी तो हमेशा कैसी होगी wind hot होगी है ना क्योंकि उसका temperature ज़्यादा होगा वहीं अगर कोई wind जो ये northern portion है Mediterranean Sea का वहाँ से अगर blow करेगी क्योंकि यहाँ पे mountains भी है जैसे alps करके जो mountain range वहाँ पे located है और वहाँ temperature भी comparatively low है तो यहाँ से जो भी wind blow करेगी तो वो wind कैसी होगी वो cold wind होगी तो यह प्रश्ण भी कई बार पूछा गया है जैसे आप से पूछा गया कि जो सिरको है सिरको को हम कैसे लेकेंगे SIROCCO जो यह सिरको wind है जो की again blow करती है अफ्रिका के यह जो northern portion से Mediterranean Sea की तरफ तो यह कैसी wind है तो यह wind है hot यह है hot dry dusty wind hot dry dusty wind अब यह जो सिरको wind है इसके अलग-अलग नाम है जिसको आप लिख भी सकते हैं तो वो अलग-अलग नाम क्या-क्या है जैसे for example इसको जो यह तुनीशिया है तुनीशिया जो country है जो की again located है northern portion में Mediterranean Sea की यहाँ पे जो located है तो इसे वहाँ पे बोलते हैं चिली उसके बाद अगर हम देखें लिब्या लिब्या भी northern portion में located है तो लिब्या में इसी सुरक्को को क्या बोला जाता है जो है इसको बोला जाता है Ghibli G-H-I-B-L-I Ghibli उसके बाद अगर हम इसी wind को Egypt में देखें तो इसको बोलते है Kamsin K-H-A-M-S-I-N Kamsin Kamsin बोलते हैं वहीं अगर हम इस pain में जाएं तो इस pain में इस wind को हम बोलते है यह काफी important भी है उसको हम बोलते है Again Leveche L-E-V-E-C-H-E Leveche इसको हम बोलते हैं तो जो ध्यान रखने वाली बात यह है कि सिरक्को जो है सिरक्को hot, dry, dusty wind है तो अगर आप से पूछे कि चिली कैसे wind है अब चिली सुनके तो इंगलिश मामें लगया कि चिली को लिंक कर सकते है आप चिल से और उसको आप कह सकते हैं कि यह cold wind है बट यह cold नहीं है यह hot wind है similarly या फिर जैसे खामसीन है या गिबली है या लेवेची है यह सारी जो winds है जो की अलग-अलग नाम है सिरको के तो यह सारी जो winds है वो hot, dry, dusty wind है तो यह point हमें ध्यान रखना है दूसरा point यह ध्यान रखना है कि यह जो सिरको है तो अलग-अलग जो इसके wind के जो नाम है तो जैसे तुनिश्या में क्या नाम है जो यह assistant commandant exam होता है और even IS के exam में भी आप last year के paper देखें तो इस topic से बहुत सारे प्रश्ण पूछे गया है mainly in local winds से related इसके अलावा अगर हम बात करें कुछ जो दूसरी winds है जिसे mistral यह mistral यह bora यह ऐसी winds है जो की again यह cold winds है again क्यो cold winds है क्योंकि यह जो northern portion है Mediterranean Sea के वहां से आ रही है अब इतनी सारी winds होगे इसके अलावा भी बहुत सारी local winds है उनके local नाम है तो हमने सिर्फ main जो local winds है उन्हीं को discuss किया है अब यह समझते हैं कि इतनी सारी जो winds है वो क्यों है इसके लिए हमें जो topography है इस reason के around उसको थोड़ा समझना पड़ेगा तो यह Africa है और अलग-अलग जैसे countries है मुरको, Tunisia, Libya, Egypt यह countries है यह Mediterranean Sea है यह जो Sea है यह Adriatic Sea है यह जो आपको mountains दिख रहे है यह Alps है फिर आप अगर इधर देखें तो यह Atlantic Ocean है यह Atlantic Ocean है और फिर अगें यहाँ पर Continental Interior है यह सारे है तो यह Topography है अलग-अलग Topography तो आपके पास यहाँ पर Desert भी है आपके पास Open Ocean भी है आपके पास Closed Sea भी है उसके बाद अलग-अलग छोटे-छोटे Sea भी है और उसके बाद यहाँ देखें तो Mountains भी है और Continental Interiors भी है तो बहुत सारे अलग-अलग Topography है तो इसको अगर हम In General Draw करें तो Northern Portion में Alps है यहाँ पर Atlantic है यहाँ पर Desert है फिर यहाँ पर अगें बीच में Mediterranean Sea है और यहाँ अगर देखें तो Continental Interior है अगर आप इस Topography को देखें तो जो इतनी Diversified Topography है इस वज़े से क्या है कि जो Pressure है Temperature है Pressure है और जो Precipitation है मतब जो Rainfall है यह सारे Aspects Impact होते हैं तो यह जब सारे Aspects Impact होते हैं तो जो Winds हैं Winds भी Blow करेंगी तो इसको In General अगर ऐसे समझे जैसे कोई भी यह एक Area है इस तरीके से अगर आप एक Land Area लेते हैं तो यहाँ पे हवा का दबाव होता है Air जो है Moving Air को हम Wind बोलते हैं तो In General अगर Wind जो है Blow नहीं कर रही है तो Air है तो Air जो है जो हवा है हवा किसी भी Reason में अगर Present है तो उसका दबाव होगा अगर वहाँ पे Temperature इंक्रीज होता है तो हवा के जो कड़ है वो उपर उठेंगे जब हवा के कड़ उपर उठेंगे तो दूसरी जगह की जो हवा है वो उस जगह पे आ जाएगी तो हवा का जो Moment होगा जो Moving Air को हम जैसे Wind बोलते है तो हमेशा High Pressure से Low Pressure की तरफ होगा तो क्योंकि यहाँ पे सारे ही Factors available है अलग-अलग factors available है जिस वज़ा से जो यह Pressure Difference है Pressure Difference अलग-अलग Areas में जनरेट होता है और इसी वज़ा से जो है Local Winds इतनी सारे यहाँ पे बन रही है तो जैसे यहाँ पे अगर हम देखें तो यहाँ Desert Area है Temperature बहुत High रहेगा तो अगेन यहाँ Low Pressure रहेगा यहाँ Comparatively High Pressure होगा जैसे यहाँ पे अगर हम देखें तो यहाँ भी जो Pressure Difference होगा Temperature Difference आपको Visible रहेगा Alps है तो यहाँ Cold Area यहाँ भी आपको Temperature Difference रहेगा यहाँ अगर इससे Compare करें तो यहाँ पे क्योंकि यहाँ Alps Mountain है यहाँ जो Snow है वो Present रहेगा तो Temperature Low रहेगा तो Pressure High रहेगा इससे Compare करें Mediterranean Sea वाले Reason से तो इससे Compare यहाँ पे Low Pressure रहेगा इसके Compare यहाँ पे Again Further Low Pressure रहेगा Continental Areas में Season के हिसाब से Vari कर सकता High Pressure या Low Pressure तो यह जो अलग-अलग Pressure Gradients यहाँ पे दिख रहे हैं जो की Again Visible क्यों हो रहे हैं क्योंकि इतनी Diversified Topography है इस वज़े से आपको इतनी सारी जो Local Winds है जैसे For Example जैसे हमने Discuss किया यहाँ से Blow Mistral कर रही है बोरा कर रही है इदर से सिरको कर रही है इस portion से जो Winds blow कर रही है उसको हम सिरको बोलते है और उसके भी अलग-अलग नाम है Tunisia में अलग है Spain में अलग है Egypt में जैसे Kamsin है Spain में लेचे है तो अलग-अलग जो नाम भी है इसी सेम Wind के तो यह चीज जो है हमें ध्यान रखना है इसे Related Mains में भी प्रश्ण पूछा जा सकता है कि जो है जैसे प्रश्ण आपके GS Paper 1 जो अगर आप UPSC की Preparation कर रहा है तो GS Paper 1 में Geography जो अलग से Module है उससे जो है प्रश्ण बन सकता है और आप से यह पूछा जा सकता है कि Mediterranean Sea में इतने सारी जो Local Winds है उनका Prominence क्यों है तो आपको Middle East जो Explain करना है वो यह Explain करना है पहले तो आपको Map बना के यह Show कर देना है कि Mediterranean Sea Region जैसे for example आप देख सकते हैं तो आप पहले तो यह Show कर दीजे Map के थुरू कि यह Mediterranean Sea है थोड़ा सा अफरिका ड्रॉ कर दिया और फिर Mediterranean Sea और European Northern Portion यह ड्रॉ कर दिया और फिर बता दिया कि यहाँ अलग-लग जो Sea Areas है अट्रियाटिक और यह सारा फिर Open Area है Open Sea Area Atlantic Ocean का और यहाँ पे जो है अफरिका है जहाँ पे Desert है और फिर Continental Interior है फिर वहाँ पे बता दिया कि क्योंकि इतना Diversified Topography है और इस वज़े से जो Change in Temperature Pressure यह सारी चीज़ें विजिबल रहती है और इस वज़े से जो है इतनी सारी Local Winds है तो यह Point अगर आपने Explain कर दिया अगर आप सिर्फ Language में लिखते हैं तो 3 to 4 Marks मिलेंगे या 2 to 3 Marks ही मिल लेंगे लेकिन अगर आपने Proper Map के तुरू Show कर दिया तो 7 to 8 Marks Out of 10 मिल सकते हैं तो इसलिए यह बहुत Important Topic भी है इस वीडियो लेक्चर में हमने जानने का प्रयास किया